Hello friends, welcome back to my channel Mathbrac. आज हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं जो पूरी Algebra का एक बेस है। ठीक है, आज हम पढ़ेंगे POLYNOMIAL. तो पूरी वीडियो ज़रूर देखना क्योंकि आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा, इसमें आपको कई चीज़ें नहीं पता चलेंगी। ठीक है, जैसे आपको दिया है POLYNOMIAL. पॉली का मतलब होता है बहुत सारा, बहु का मतलब भी क्या होता है बहुत सारा, और क्या लिखा है इसमें पद। तो जिसमें आपके बहुत सारे पद होते हैं, बहुत सारी टर्म्स होती हैं, उसे हम क्या कहते हैं, POLYNOMIAL कहते हैं। जैसे हमने लिख दिया three x plus y plus four plus z plus n. अब इसमें आप देख सकते हो हम टर्म्स और पद कैसे बनाते थे, प्लस से अलग करके हम उनको बताते थे। एक प्लस ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा। तो इन प्लस से ही अलग जो जो कुछ अलग हो रहा है, ये सब जो सर्कल में बनाया गया है वो क्या है, इन सबसे प्लस से अलग हो रहा है। ये आपकी टर्म्स है, कितनी है, फाइव टर्म्स है। मतलब जिसमें एक जिसमें एक या एक से ज़्यादा टर्म्स होती हैं वो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन आपका POLYNOMIAL कहलाता है। जिस बीजगणितीय व्यंजक में आपके पास एक या एक से ज़्यादा टर्म्स होंगी वो आपका बहुपद कहलाएगा। एक या एक से ज़्यादा पद होंगे वो बहुपद कहलाता है। तो इसमें क्या है, एक या एक से ज़्यादा पद है तो ये क्या है, बहुपद है। अब इस POLYNOMIAL और बहुपद के अंतर्गत Monomial भी आता है, Binomial भी आता है और trinomial भी आता है। क्यों? क्योंकि इसमें कहा है एक या एक से ज़्यादा, अगर एक है तो उसको स्पेशली नाम दे दिया जाता है Monomial, है वो POLYNOMIAL ही। स्पेशली नाम बहुपद दे दिया जाता है, लेकिन स्पेशली नाम एक पद ही दे दिया जाता है, लेकिन वो है क्या, बहुपद ही है। ठीक है, अगर उसमें दो टर्म्स होती हैं तो उसको Binomial, बाई का मतलब ही क्या होता है टू, दो टर्म्स होती हैं तो Binomial यानी द्विपद कह दिया जाता है। जैसे हम थ्री एक्स प्लस वाई लिख दिया, एक और एक कितने हो गए, दो पद, इसमें दो पद हैं यानी ये क्या है, Binomial है। ठीक है, ट्राइनोमियल, ट्राइनोमियल मतलब त्रिपद, जिसमें क्या होंगे आपके पास थ्री टर्म्स होंगी। जैसे three x plus y plus four, इसमें क्या है आपके पास एक दो तीन, तीन टर्म्स हैं। टर्म्स बतानी मैं लास्ट क्लासेस में सिखा चुकी हूँ, वो क्लासेस आप जाके देखना। ठीक है, ए प्लस से अलग करते हैं, प्लस और प्लस, एक दो तीन, तीन टर्म्स हैं, तो ये क्या हो गया आपका स्पेशल नाम इसका ट्राइनोमियल है, बट ये है क्या, एक POLYNOMIAL ही है। एक चीज़ आपको इसमें नहीं सीखनी है, वो क्या है, जैसे आपको बोल दिया three x plus four x बताना है, ठीक है, आपको बताना है ये क्या है, Monomial, Binomial, trinomial क्या है, एक पदी, द्विपद, बहु, त्रिपद क्या है ये। ठीक है, बहुपद तो ये है ही। ठीक है, आपको बताना है इनमें से क्या है ये। अब पहली बात तो आपको इसमें ये भी चेक करना पड़ेगा कि प्लस से कितनी टर्म्स बन रही है। प्लस को लेखा लिख, देखा हमने, एक इधर एक इधर, दो टर्म्स बन रही है, मतलब ये Binomial है, लेकिन नहीं, ये Binomial नहीं है, क्योंकि Binomial होने के लिए क्या होना चाहिए, जो दोनों टर्म्स हैं वो अनलाइक होनी चाहिए। अब अनलाइक क्यों होनी चाहिए, क्योंकि अगर ये दो टर्म्स अनलाइक नहीं बल्कि लाइक होंगी, अगर ये दोनों टर्म्स लाइक होंगी तो हम इनको प्लस या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, जो भी साइन इनके बीच में या मैथमेटिकल ऑपरेशन इनके बीच में लिखा हुआ होगा, अगर दोनों लाइक होंगी तो ये ऑपरेशन अप्लाई हो जाएगा। मतलब सिंपल भाषा में समझो कैसे, ये क्या है थ्री एक्स, ये क्या है फोर एक्स, एक्स को लिख दिया रुपये, एक्स को लिख दिया रुपये, ये तीन रुपये प्लस चार रुपये कितने हो गए सात रुपये, मतलब रुपये की जगह वापस एक्स कर दिया तो ये कितना हो गया आपका सेवन एक्स हो गया। ठीक है, अब इन दोनों टर्म्स को आपने क्या कर दिया, एक सिंगल टर्म में कन्वर्ट कर दिया। अब तो ये एक टर्म है, एक टर्म का मतलब क्या है, ये मोनोमियल एक पदी है। तो ये है क्या, ये मोनोमियल एक पदी है, ये बाइनोमियल नहीं है। ठीक है, क्योंकि ये दोनों टर्म्स कैसी थी, लाइक, और जब भी दो टर्म्स या तीन टर्म्स या चार टर्म्स आपकी लाइक होती हैं तो उनको हम एक सिंगल में कन्वर्ट कर देंगे। ये दोनों एक जैसी थी, इन दोनों को हमने एक में कन्वर्ट कर दिया तो ये बन गया एक। तो ये क्या है एक्चुअली में मोनोमियल। आपको दिखाई देगा दो पद हैं तो ये बाइनोमियल होगा, बट ये बाइनोमियल नहीं है, एक पद है इसके अंदर, हो क्या गया ये मोनोमियल। अब जैसे एक और एग्जांपल लेते हैं, three x plus four y plus x. अब देखो इसमें भी एक्स है, इसमें भी एक्स है, थ्री एक्स तीन और एक चार एक्स हो गया प्लस फोर वाई। आपको दिख रही थी इसमें तीन टर्म्स, आप बता दें इसे ट्राइनोमियल, बट ये और ये कैसी हैं, लाइक टर्म्स है, लाइक टर्म्स है, बीच में इनके प्लस है तो इन दोनों को हम ऐड कर देंगे। ऐड करने पर आ गया four x plus four y. तो इसमें अब जो इनका आंसर बन के आया उसमें कितने टर्म्स हैं, दो टर्म्स हैं, एक और दो। तो असलियत में रियलिटी में देखे जाए देखा जाए तो इसमें कितनी टर्म्स हैं, दो टर्म्स हैं। तो इसका मतलब ये क्या बन के आया आपका बाइनोमियल आएगा। तो जब भी आपको किसी भी POLYNOMIAL को चेक करना होगा, किसी बहुपद को चेक करना होगा कि वो मोनोमियल, BINOMIAL, TRINOMIAL, एकपदी, द्विपद, त्रिपद क्या है, आपको उसमें ये भी चेक करना होगा कि जितनी भी उसमें टर्म्स हैं जो कि प्लस से अलग हो रहे हैं वो लाइक तो नहीं है। अगर वो लाइक हैं तो वो सॉल्व होके आगे छोटा बन सकते हैं, बस वो सब क्या होने चाहिए आपके अनलाइक होने चाहिए, मतलब असमान होने चाहिए, मतलब एक जैसी नहीं दिखनी चाहिए। जो उसके अंदर वेरिएबल या जो उसके अंदर चर होता है, मतलब X Y Z A B C D जो भी उसके अंदर होता है वो एक जैसा नहीं होना चाहिए। ठीक है, अब हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। मोनोमियल का एग्जाम्पल क्या हो गया, जैसे seven x y minus five x three x four hundred one thousand, जो भी नंबर्स होंगे आपके, जितने भी आपके सिंगल सिंगल जो भी नंबर्स लिखे जाते हैं वो क्या है आपके मोनोमियल हैं। नंबर्स भी आपकी POLYNOMIAL होती हैं। और सिंगल नंबर सौ हो गया, एक हज़ार हो गया, चार, ये क्या है आपके नंबर है, ये क्या कहलाएंगे आपके मोनोमियल कहलाएंगे, ये भी आपको पता होना चाहिए। इसमें भी एक ही एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है, इसमें भी और इसमें भी। ठीक है, तो ये सब क्या है आपके मोनोमियल। बाइनोमियल का एग्जाम्पल हो गया seven x y plus four लिख दिया, three x y plus two लिख दिया, Three x plus four y लिख दिया, ठीक है। ये सब क्या हो गया, दो दो पद है सब में, दो दो टर्म्स है, ये आपका BINOMIAL हो गया। TRINOMIAL के लिए three plus seven x plus four y, ये भी क्या हो गया आपका TRINOMIAL हो गया। Five x plus four x square y plus three x square, ये क्या हो गया, TRINOMIAL हो गया। यहाँ देखो एक्स स्क्वायर वाई है, यहाँ एक्स स्क्वायर है, दोनों क्या है, बिल्कुल अलग है, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका TRINOMIAL हो गया। तो आज की क्लास में हमने POLYNOMIAL यानी बहुपद को बहुत अच्छे से समझ लिया है। इससे आपको एक क्वेश्चन मिल सकता है। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे जो भी वीडियो अपलोड हो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएगा, वहाँ से आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो और important PDF and important information आपको वहाँ पर मिल जाती है।